तो इस बार के comic con में मार्वल ने कई सारी बिग अनाउंसमेंट हमारे जो है सामने रखी है, जिससे कि जो हमारी पहले कैंग डायनेस्टी थी उसे अब चेंज करके डूम्सडे कर दिया है, क्योंकि हम जानते हैं जैसे जोनाथन मेजर्स के जो कांड हुए थे उस वजह से उन्हें कई सारी मूवीज से निकाल दिया है और जो हमें देखने को मिलता कैंग डायनेस्टी के अंदर अब उसे पूरी तरीके से हटाकर मार्वल ने रूसो ब्रदर्स के साथ मिलकर अब next Captain America Civil War, Avengers Infinity War और Avengers एंड गेम जैसी बड़ी मूवीज बनाने की तैयारी कर रहे हैं। और फैंस जब चौंक गए जब उन्होंने देखा कि डॉक्टर डूम का जो रोल प्ले करने वाले हैं वो हमारे आयरन मैन ए के ए टोनी स्टार्क या फिर बोले तो पिछले साल के academy winner Robert Downey junior ही प्ले करेंगे। वैसे बहुत सारे लोगों को लग रहा होगा कि ये कैसे हो सकता है कि जिसने जिसने इस मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स के अंदर एक लेजेंडरी रोल दिया है वही डॉक्टर डूम का एक विलन कैरेक्टर कैसे पोर्ट्रे करेगा। तो इसका जवाब हमें हाल ही में आई डेडपूल एंड वुल्वरीन से मिलता है, जहां पर क्रिस एवांस का रोल हमें जॉनी स्टॉर्म के रूप में देखने को मिला और हम सब जानते हैं कि उन्होंने कितना ज़्यादा लेजेंडरी कैरेक्टर कैप्टन अमेरिका को प्ले किया है। तो कुछ ऐसी खिचड़ी पकने वाली है रॉबर्ट डाउनी जूनियर के डॉक्टर डूम के कैरेक्टर के साथ कि हो सकता है किसी एक मल्टीवर्स के अंदर आयरन मैन ने अपनी टेक्नोलॉजी को इतना इन्हेंस कर लिया है कि वो एक हीरोइक कैरेक्टर की जगह एक विलेनिस कैरेक्टर बन गया हो। अब अगर देखा जाए तो फैन थ्योरीज कई सारी बन सकती है, लेकिन आपका क्या रिएक्शन था जब आपने देखा कि अपने आयरन मैन है वही एक विलेनिस कैरेक्टर डॉक्टर डूम को भी प्ले करेंगे? वैसे कई सारी लीक बाहर आ रही थी कि जो डॉक्टर डूम का रोल है वो हमारे किलियन मर्फी, जिन्होंने ओपनहाइमर के अंदर डॉक्टर जे ओपनहाइमर का रोल प्ले किया था और उन्हें को इस रोल के लिए ऑस्कर भी मिला है। तो ये तो रही इस अपडेट की बात, और comic con के अंदर कई सारी अपडेट हैं, वो सारी अपडेट को मैं इकट्ठा करके अलग से ही एक नई वीडियो बनाऊंगा जो कि आज शाम तक आ सकती है। तो, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप कोई भी अपडेट मिस ना कर सकें।